नमस्कार दोस्तों आज हम classified cataloging code यानी triple C के बारे में पढ़ाई करेंगे सबसे पहली बात triple C में दो परकार के entry थेयार की जाती है जिसमें हमारा पहला होता है man entry and second added entry man entry man entry एक book की महतपूर entry होती है जिसमें एक book की ज़्यादा से ज़्यादा information दी गई होती है man entry के मदद से ही एक book के लिए कितनी added entry तयार करनी है एक गयात करते हैं triple C यानी की classified cataloging code main entry को हम यहाँ पर five section में divide करते हैं जिसमें हमारा पहला होता है leading section जिसके अंतरगत class number और book number आते हैं दूसरा होता है हमारा heading section heading section के अंतरगत surname यानी author का surname, author और suit name आधिक information दिये जाते हैं तीसरा होता है हमारा title section title section title colon subtitle dot addition dot collaborator की information दी जाती है and fourth होता है हमारा series section series section के अंतरगत series dot editor of series dot number of series इसके बाद सबसे last में हम accession number की information देते हैं accession number एक library के अंतरगत unique number होता है जो किसी भी book जो हमारे library के अंदर होती है उसको एक unique number प्रोवाइड किया जाता है जिसे हम accession number के नाम से जानते हैं इस तरह से हम पूरा cataloging card त्यार करते हैं जो triple C के main entry में आती है main entry के अंतरगत हम whole book की जानकारी देते हैं जिसमें book का author, editor, title, subtitle पूरी information की जानकारी हमें card से मिल जाती है दोस्तों आपको में हमारा वीडियो कैसा लगा क्रिप्या इससे जादा से जादा लाइक करें सब्सक्राइब करें थाइंक्यू